तो ये था आज का सुविचार और अब शुरुआत करते हैं द ब्रेकफास्ट शो की, लेकिन सबसे पहले नजर डालते हैं आज की छह बड़ी खबरों पर जो दिन भर बनी रहेंगी सुर्खियां। तो अब बात उन खबरों की जिन पर हमारी नजर रहेगी। सबसे पहले पीएम मोदी मिशन दक्षिण भारत पर हैं और आज वे केरल के पलक्कड़ में रोड शो कर चुनाव प्रचार करेंगे।
साथ ही तमिलनाडु के सलेम में भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रैली को संबोधित करेंगे। वहीं अपने मैनिफेस्टो को अंतिम रूप देने के लिए कांग्रेस की आज दिल्ली में बड़ी बैठक होने वाली है और साथ ही आज एमपी के 18 प्रत्याशियों की लिस्ट भी कांग्रेस जारी कर सकती है।
वहीं सीएए कानून के खिलाफ दायर याचिकाओं पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी।
मथुरा में श्रीकृष्ण जन्मभूमि विवाद मामले पर भी आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है।
वहीं छत्तीसगढ़ में इलेक्टोरल बॉन्ड घोटाले को लेकर आज कोर्ट कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज रायपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे।
बात आखिर में मौसम की भी करेंगे। मौसम विभाग ने मध्य प्रदेश में बारिश और ओलावृष्टि का अलर्ट जारी किया है। वहीं छत्तीसगढ़ में भी कई जिलों में मौसम का मिजाज बदला हुआ है।
तो ये तमाम छह बड़ी खबरें जिन पर आज हमारी नजर रहेगी और सबसे पहले शुरुआत करते हैं बिहार में लोकसभा चुनाव के लिए एनडीए ने सीटों का ऐलान कर दिया है। एनडीए के सीट बंटवारे में पशुपति पारस की पार्टी को एक भी सीट नहीं मिली है।
bihar nda में हुए सीट बंटवारे में बीजेपी ने पशुपति पारस की पार्टी LJP को छोड़कर अपने बाकी सभी सहयोगियों को सीटें दी हैं। पशुपति पारस केंद्र में मोदी सरकार में मंत्री हैं। एनडीए गठबंधन में सीट न मिलने से नाराज पशुपति पारस ने सुबह 11 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है, जिसमें वो अपनी आगे की रणनीति का खुलासा करेंगे। एनडीए में सीट बंटवारे के ऐलान के बाद आरजेडी ने बीजेपी पर सहयोगियों की अनदेखी का आरोप लगाया।
पशुपति पारस जी के साथ क्या किया सबने देखा, और जो सहयोगी दल के शीर्ष नेतृत्व है आदरणीय जीतन बाबू मांझी जी, आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी, इन लोगों की अनुपस्थिति रही। ये अपने आप में बयां कर रहा है कि seat sharing का फार्मूला में सभी लोग सहयोगी दल संतुष्ट पूरी तरह नहीं है।
हाजीपुर सीट पर पशुपति पारस और चिराग पासवान की पार्टी एलजेपीआर दोनों ही दावा ठोक रहे थे।
इस पे अंतिम फैसला पार्टी ही लेगी, बट पार्टी के द्वारा जो मुझे जानकारी मिल रही है कहीं ना कहीं हाजीपुर से मैं चुनाव लड़ूंगा।
तो एनडीए में पशुपति पारस की बात नहीं बनी। पशुपति पारस हाजीपुर से सीट से चुनाव लड़ना चाह रहे थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की तरफ से उन्हें हाजीपुर सीट नहीं दी गई, जिसके बाद अब कयास लगाए जा रहे हैं कि एनडीए का साथ छोड़ सकते हैं पशुपति पारस। हालांकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ हो जाएगा कि उनका अगला कदम क्या होगा।